तेईस महत्वपूर्ण किचन टिप्स, ध्यान रखने योग्य ज़रूरी बातें। नंबर एक, अगर आपका मन ढाबा स्टाइल दाल खाने का है और चाहते हैं कि बिल्कुल वैसा ही टेस्ट आए तो एक साफ मिट्टी का दिया लें, गैस पर रखें और तड़के को फ्राई करें और फिर दाल में तड़के को मिक्स करें। सौंधी सौंधी टेस्ट वाली दाल आपका दिल जीत लेगी। नंबर दो, हमारे साथ ऐसा अक्सर होता है कि जब भी पापड़ और चिप्स हम स्टोर करके रखते हैं तो कुछ महीनों बाद अजीब सी महक आने लगती है डिब्बे से। ऐसे में बस आप कुछ सूखे मिर्च रख दें डिब्बे में और ढक्कन लगा दें। कितने दिनों बाद भी आप चेक कीजिए, कभी भी महक नहीं आएगा। नंबर तीन, कभी-कभी ऐसा होता है कि हम कोई सूखी सब्जी बना रहे हैं और नमक ज़्यादा हो गया है सब्जी में, तो आपको बस एक चम्मच बेसन लेना है, उसे धीमी आंच पर भून लीजिए और सब्जी में ऐड कर दीजिए। सब्जी का नमक कम हो जाएगा, जिससे सब्जी का स्वाद दोगुना हो जाएगा। नंबर चार, कभी भी आप दाल बनाएं तो दाल को पहले थोड़ा सा रोस्ट कर लें, उसके बाद दाल को बनाएं, आपकी दाल बहुत टेस्टी बनेगी। नंबर पाँच, जब भी आप दाल को फ्राई करें थोड़ा सा कसूरी मेथी ज़रूर डालें, इससे आपकी दाल बहुत टेस्टी बनेगी। नंबर छः, करेले की सब्जी का कड़वापन दूर करने के लिए आप पहले करेले को काट लें, फिर उसमें अच्छे से नमक मिला लें और दो से तीन घंटे के लिए छोड़ दें। इसके बाद पानी से अच्छे से धो लें, फिर करेले की सब्जी को बनाएं। सब्जी बिल्कुल भी कड़वी नहीं लगेगी। नंबर सात, जब भी आप पूरी तलते हैं, अक्सर पूरी ज़्यादा तेल सोख लेती है। इसके लिए आप जब भी पूरी तलें, पहले आप पूरी को बेल लें, फिर उसे एक प्लेट में रख के फ्रिज में आधे घंटे के लिए रख दें। इससे पूरी बिल्कुल भी तेल नहीं सोखेगी। नंबर आठ, अक्सर हम मिल्क शेक बनाने के लिए ताज़े फ्रूट का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन अगर घर पर कोई भी फ्रूट्स ना हो तो ऐसे में हमें क्या करना चाहिए? मिल्क शेक तैयार करने के लिए आपको बस एक बड़ा चम्मच फ्रूट्स जैम का लेना है, मिल्क में मिलाना है और अच्छे से सेक करना है। आपका मिल्क शेक तैयार है। नंबर नौ, अगर आप डेली एक ही प्रकार की चाय पीकर उब चुके हैं तो आज मैं लाई हूँ आपके चाय के जायके को बदलने के लिए एक खास किचन टिप्स। इसके लिए आप नींबू के पतले पतले या फिर संतरे के पतले पतले स्लाइस कर लें और उसे धूप में सुखा लें। जब भी चाय बनाएं, चाय में उबाल आते ही एक स्लाइस नींबू या फिर संतरे का सूखा हुआ स्लाइस डालें। फिर चाय का जो स्वाद आएगा आपको ज़रूर पसंद आएगा। नंबर दस, एक ही प्रकार के दाल खाकर अगर आप बोर हो चुके हो तो अब की बार जब भी दाल बनाएं, एक छोटा सा टुकड़ा गुड़ का डाल दीजिए दाल पकाते वक्त, आपको ये स्वाद ज़रूर पसंद आएगा। नंबर ग्यारह है, अगर आप दूध उबाल रहे हैं और दूध जल जाए हल्का सा और दूध में से जलने की बदबू आ रही है तो ऐसे में क्या करें? आपको सबसे पहले दूध उबालना है और एक पान का पत्ता डालना है। एक मिनट तक धीमी आंच पर उबालिए। अगर फिर भी महक आ रही है तो एक और पान का पत्ता डालें, फिर पान के पत्ते को दूध से निकाल लें, इससे महक चली जाएगी। नंबर बारह है, अगर आप हरी सब्जी उबाल रहे हैं और चाहते हैं कि हरी सब्जी का रंग ना बदले, हरा ही रहे तो सब्जी उबालते वक्त थोड़ा सा नमक पानी मिलाकर डाल दें। ऐसा करने से सब्जी का रंग नहीं बदलेगा। नंबर तेरह है, अगर आपके पास समय कम है और प्याज को गोल्डन ब्राउन करना हो तो प्याज को फ्राई करते वक्त थोड़ा सा चीनी मिला दें। ऐसा करने से आपका प्याज जल्दी ब्राउन हो जाएंगे। नंबर चौदह है, बहुत लोग ये कहते हैं कि उनकी रोटियां बाद में कड़ी हो जाती है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आप आटे को अच्छे से नहीं गूंथते। मुलायम रोटी बनाने के लिए आटे को अच्छे से बिल्कुल मुलायम होने तक गूँथें, फिर आपकी रोटियां बिल्कुल मुलायम बनेगी लंबे समय तक। नंबर पंद्रह है, अगर आपको चावल खिले खिले बनाने हैं तो चावल को उबालते वक्त एक चम्मच घी और नींबू का रस डालें, इससे आपके चावल खिले खिले बनेंगे। नंबर सोलह है, जब भी आप आटे को फ्रिज में रखते हैं आटा काला पड़ जाता है। इससे बचने के लिए आप आटे के ऊपर घी लगाएं और एयर टाइट कंटेनर में आटे को रखें, आपका आटा बिल्कुल फ्रेश मिलेगा। नंबर सत्रह है, अगर आप मठरी बना रहे हैं और चाहते हैं कि आपकी मठरी टेस्टी, खस्ता और दानेदार बने तो सबसे पहले आप मठरी के आटे को आप टाइट गूँथें और आटा गूँथने के बाद उसे आधे घंटे के लिए ज़रूर रखें और आटा गूँथते वक्त थोड़ा सा सफ़ेद तिल का ज़रूर डाल दें, इससे मठरी और टेस्टी बनेगी। नंबर अठारह है, पालक पनीर बनाते वक्त या पालक की कोई भी सब्जी बनाते वक्त पालक को जब भी उबालें एक चम्मच चीनी का ज़रूर डालें, इससे पालक का रंग हरा बना रहेगा। नंबर उन्नीस, हम अक्सर बाज़ार से ऐसी सब्जियां लाते हैं जिनके डंठल होते हैं। आप डंठल को फेंके नहीं क्योंकि उनमें बहुत पौष्टिक तत्व होते हैं।
उन्हें अच्छे से धो लें, फिर एक बर्तन में पानी डालकर डंठल को उबाल लें और पानी को आप सब्जी बनाने में या आटा गूंथने में इस्तेमाल कर सकती हैं। नंबर बीस, आलू का पराठा बना रही हैं और चाहते हैं कि आलू का पराठा टेस्टी बने तो आलू का मसाला जब भी बनाएँ उसमें कसूरी मेथी ज़रूर मिला लें, इससे आपके पराठे बहुत टेस्टी बनेंगे। नंबर इक्कीस, जब भी आप दूध उबालते हैं तो अक्सर पेंदी में मलाई लग जाती है, इसके लिए हमें क्या करना चाहिए? सबसे पहले जिस भी पतीले में आप दूध उबाल रहे हैं उसे गैस पर रखें और हल्का सा पानी डाल के गर्म कर लें। जैसे ही पानी गर्म हो जाए फिर आप दूध डालिए, दूध बिल्कुल भी पतीले में नहीं चिपकेगा। नंबर बाईस, आपने अक्सर देखा होगा कि जब भी हम मिर्च पाउडर स्टोर करके रखते हैं, कुछ महीने बाद उसका कलर बदल जाता है, ताज़ा नहीं रहता। ऐसे में हमें क्या करना चाहिए? सबसे पहले जिस भी डिब्बे में आपने मिर्ची पाउडर भरा हुआ है उस डिब्बे में थोड़ा सा हींग का पाउडर मिक्स कर दें, आपका मिर्च पाउडर कई महीने तक फ्रेश रहेगा। नंबर तेईस, आपके साथ अक्सर ऐसा हुआ होगा कि आपने कढ़ाई में तेल डाल दिया और उसमें हल्का सा पानी था जिससे वह चिटकने लगता है। ऐसे में आप बस एक चम्मच तुरंत आटा मिला दें और मिक्स कर दें, तेल का चिटकना बंद हो जाएगा। यदि आपको ये किचन टिप्स अच्छी लगी हो या आप ऐसे ही और किसी टिप्स के बारे में जानना चाहते हैं तो आप कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आपको इसी प्रकार की टिप्स तथा जानकारी मिलती रहे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।